आज मैं आपको प्रॉजर की डिजाइन दिखाऊंगी जो आपको युकिनन बहुत पसंद आएंगे अगर आप को स्टीचिंग आती है तो आप खुद घर में भी स्टीच कर सकते हैं अगर नहीं आती तो आप अपने टेलर से भी रेडि करवा सकते हैं यह एक ट्रॉजर का डिजाइन है यह खुद घर में रेडि किया हुआ है यह देखिएगा इसकी बॉटम पे यह डिजाइन बना हुआ है इसके उपर पिंटेक्स डालें तीन इंच का इसके अंदर कपड़ा एड़ किया गया है दो दफ़ा इसमें लैसीज के इस्तमाल किया ग सैंवनी इसकी दूसरी साइड पे इसके पिंटेक्स डाले हुए हैं यह देखिएगा यहां से स्क्रीन शूट ले सकते हैं स्क्रीन शूट लेके आप अपने टेलर को दिखा सकते हैं इसके अलावा मैं आपको दूसरा ट्रॉजर का डिजाइन दिखांँगी आप पहले अच्छी तरह से ले लीजिए जो अब इसके लावा में आपको दूसरा डिजाइन दिखा रही है हो ट्रोजर का यह जो ट्रोजर के डिजाइन है पहले आप इसका स्क्रीन शूट ले लीजिए इसके उपर दो दफ़ा शर्ट का बॉडल लगाया गया है इसकी जो चुड़ाई रखी गई है नीचे से पहुंचे की जो है वो तक्रीमन 7 इंच है इसके अलावा यह फ्रंट और इसकी भी बैक से से में एक जैसी रेडि की गई है इसके लावा इसके उपर आपने यह पहले एक सीधी पटी रेडि करनी है यह उपर से अलाग से पटी लगाई गई है इसको आपने 7 इंच इसका लंबा रखना है यह गिरा लगाने के लिए यह नोट इसकी बन जाएगी ऐसे करके यह बटरफलाइ स्टाइल की यह दिखिएगा जब इसको नोड लगाएंगे तो यह पहनी हुई बहुत आपको अच्छी लगेगी आपके अच्छी लगेगी यह मैं आपको एक ओट रोजर का डिजाइन दिखा रही हूं यह बिल्कुल सिंपल स्टीच किया हुए इसके उपर सिरफ दो लैसी का इस्तमाल किया गया है एक इसके उपर यह वाली डबल वाली लैस लगाई गई है यह बजार से आपको ऐसी लैसे मिल जाएंगी आप बजार जाएंगे तो आपको बहुत प्यारे प्यारे डिजाइन की लैसी मिल जाएंगी यह नीचे यह वाली एक शिटल की लैस लगाई गई है उपर यह एक मिल प्रेख के उपर जो लेस लगाने से इसकी जो सिजावट बन चुकी है अगर आपको स्टिचिंग आती है तो बड़े आराम सी आप इसको स्टिच कर सकते हैं प्रेख के अलावा में आपको येलो कलर में ये डिजाइन दिखा रही हूं इसके ये बोटम का डिजाइन है ये भी आप बिल्कुल इसको रेडी कर सकते हैं ये देखिए गए इसमें दो दफा सीडी लैसिस का इस्तमाल किया गया है ये अगर आपके ट्रोजर की लेंद काम हो कर दिखा रहे हैं ये अगर आपकी ट्रोजर की लेंद पूरी हैं फिर भी आप इसमें कोई डिजाइन बनाना चाहा है इसमें इस सीडी लैसिस का यह भी सेम उसी कलर और ट्रोजर है इसको भी सिंपल तरीके से रेड़ी किया गया है यह अर्मन्स स़ाइज के मैं आपको ट्रोजर दिखा रही हूं जिनकी लेंद 37 इंच है इसके दरम्यान में स्लिट रखा गया है मैं आपको इसको खोल के दिखा रही हूं इसके बॉटम का डिजाइन नीचे से इसको आम तरीके से जैसे फॉल्ड करती है आप किसी भी घेरे को या शिलवार के बॉटम को इसके अंदर अलग से यह डोरी बना के इसमें डाली गई है इसको आप खेंच के अपने अंदाजे से जितना आपको नीचे से खुला रखना है आप गिरा लगा सकते हैं गिरा लगाने के बाद आप यहां से बटरफलाइ बनाएं और यह पहना हुआ बहुत अच्छा लगता है यह छोटी बच्चियों के भी आप रोजर रेडि कर सकते हैं इस तरह के तीन से चार साल की गिरा लगाएं अगर आप खुला रखना चाहें तो आप इसको नीचे से खुला भी रख सकते हैं यह वाइट कलर का ट्रोजर है इसको पर काफी ज्यादा मेहनत की गई है इसके उपर दो तरह की लैसिस का इस्तमाल किया गया है एक सिल्वर कलर में एक गॉल्डन कलर में पहले आप इसका स्क्रीन शूट ले सकते हैं क्योंकि अगर अगर अपने टेलर को दिखाना चाहें तो इजी ली उसे दिखा के आप यह डिजाइन बनवा सकते हैं इसमें पहले ये दो फिंटिक्स डाले गए है उनके दरम्यान में एक दफ़ा ये गोलडन लैस लगाई गई है उसके नीचे ये चार इंच का पैनल दोबारा से अलक से ऐटेच किया गया है आटेज़ करते वकित इसके अंदर ये लैस लगाई गयी सलाई के अंदर चाहिए यूज师 , नीचे भी ऐसा ही है यह दिखिए इसमें तिर्छे प्लेट ढैलें गये रहिए पार इसके अंदर गूल्डन लैस लगाई is को गौल्डन वाली शट के साथ भी चैरी कर सकते हैं और इसको आप सिल्वर जिस शेट के उपर डिजाइनी हो दोनों के साथ ये ट्रोजर चल सकता है सिल्वर और गॉल्डन दोनों लैसिस के इसके उपर इस्तमाल किया गया है अगर आप ये इस तरह की लैस बजार से लेना चाहें हार सूट के साथ केरी हो सकता है कुर्टे के साथ पहन सकते हैं ये नॉर्मल स्टंडर साइज में ट्रोजर बना हुआ है यह ना बहुत आप इसको हर तरह की शर्ट के साथ वयर कर सकते हैं अब मैं आपको एक कलर वाला ट्रोजर दिखा रही हूं यह एक शर्ट के साथ का ट्रोजर है उसकी शर्ट में बलैक और गुलाबी कलर की डिजाइनिक वाली शर्ट है यह खुद से रेडी किया गया ट्रोजर है इसके उपर हैंड मेट इमबॉडरी की गई है इसमें दो दफा पाउं के चिकन की बूटियां बनाई गई हैंड के साथ हैंड इमबॉडरी की गई है इसके उपर वान टू त्री फॉर फाइफ जो हम कहते हैं एक पाउं के इसके उपर पिंटेक्स डाले गई हैं दो दफा सीड़ी लेस का इस्तमाल किया गया है यह काफ़ी मेहनत वला ट् होंगी अगर आपको हैंडी बॉइडरी नहीं आती तो आप इसके अलावा चोटे-चोटे बजार से फ्लावर अबेल हैं मिल सकते हैं तो आप वो लेके इस कढ़ाई की जगा पर आप वो चोटे-चोटे फ्लावर लगा सकते हैं उससे भी आपके ट्रोजर की सूरती में इसी अब मैं आपको स्कीन कलर के ट्रोजर दिखार ही हूं यह मैं आपको कॉमन शैट के जितने भी प्रोजर दिखारे एंब कर्ति creation आब करते आम ऐसके बसने कुड़ी ज sopr करे को पर पर का अप के तिक देत डिजासद ऑना किछारी प्लावाई मैं आपको प्लिषीया हैं यह कर कर दोके हर तरह की शूटी कर सकते हैं कि इसक्रमॉपर ज्यादा मेरे तकीchn 55 पूक्त पांड़ाफ होता है पर प्हूंत लाओं मारचम कि बढसना तक हैं कि कड़ू रखके डूह लगार कि इस ख्व़ी करक आट बाला एंदर चिकन लगा है। प्रॉपिन नावा पर प्रॉप्सेटिब साथा उस्के निचे इत्वाल गश्बन काटुर साथे ही इस प्रातिया फ़िधत पर एक से बनी आप प्राली पर्राइज जाया है ते इना। सब्सक्राइज लेखा है। मैं बताती चलूँ, यह तक्रीबन नीचे से सेवни इंचीज खुला एर, जो आम रूटीन में हर गूअ कोई इतना ट्रोजर का बो, पैन सकते हैं बनवा सकते हैं, इसको खुला भी बनवा सकते हैं इसे तंग भी बनुआ सकते हैं यह भी मैं आपको एक लोन का ट्रोजर दिखा रही हूं लेकिन इसके नीचे मैंने फैंसिव रख किया हुआ है इसको पर जामावा लगाई हुए है यह स्कीन कलर की सेम कलर की ग्रीन कलर की और मेरून कलर की यह वहली मैंने इसको जामावा लगा के मैंने इसकी डिजाइनिंग कि अब हैं यह निए कर सकते हैं यह नीचे से बैल बॉटम । स्टायल में हैं अगर आप इस ती बने हुई की वीडियो देखना चाहते हैं कि आपको यह बनाना सका जाए इसफेंदे hasn आम मुझे में मुझे पता सकते हैं कि अगर आपको यह डिजाइन पसंद आए कमेंट्स में मुझे बताईए का मैं आपको यह दुपाना से बनाना डिजाइन दिखाऊंगी कि यह किस तरह से कितनी एजीली बन सकता है यह डिजाइन आप भी खुद घर में एजीली यह डिजाइन बना सकते हैं इसको पर जमावार का वरक किया गया है यह देखिएगा मैं आपको इसकी तफसील से वीडियो दिखा रही हूँ बता भी रही हूँ आपको साथ-साथ कि यह किस तरह डिजाइन बनाए यह फूर साइडिट अंदर और बाहर वाली इसकी साइड पे बिल्कुल एक जिस तरह डिजाइन बनाया गया इसकी बौटम पे इसके उपर भी वही लैस का इस्तमाल किया गया है जिक-जैक वाली लैस तिल्ले वाली लैस यह खराब नहीं होती है एक मैं आपको बात साथ-साथ बताती चलूँ यह लैस खराब नहीं होती है जितनी दफ़ा मरज़ी इसको वाश करें यह ऐसे की ऐसे ही रहेगी हमें उन चीज़ों के इस्तमाल करना चाहिए लौन के सूटों पे खास तोर पे जो वाश करने के बाद खराब नहीं हो क्योंकि लौन के सूट ज्यादा पहने जाते है इसलिए हमें इनक्यों पर बहुत इहत्याद से कोई लैस लगानी हो तो ऐसी लैस के इस्तमाल करना चाहिए जो वाश करने के बाद खराब नहीं हो यह एक बिल्कुल सिंपल ट्रोजर है उसके पर सिरफ लैस लगा कि इसकी सजावट में हमने अधाफा किया है इसकी कूपचूर्टी में बहुत ज़्यदा अधाफा हुआ है यह बिल्कुल सिंपल ट्रीके से पैंट की इसकी कटिंग है इस ट्रोजर की पैंट ट्रोजर की यह कटिंग है लेकिं यह सीरेट पैंट नहीं है नॉर्मल पैंट की कटिंग की इस ट्रोजर की इसको पर हमने लैस का गॉल्डन सेम कलर के इस्तमाल किया है यह पूरी लैस है यह जो इसके बॉटम पर लगाईगी है लैस लगा के उसमें से यह छोटे छोटे से फ्लावर कटिंग करके यह उपर इसमें छोटे छोटे फ्लावर अलाग से अटेज किये गए है यह भर में भी अ्टैज कर सकते हैं आप बाई से भी इसको अटैश करवा सकते हैं लेकि यह घर में इसको अटैज किये गई हैं इसको पर मैं आपको इसको खूल की दिखा रही हूं नीचे थ्री मैं आपको गिनके बता रही हूँ कि इसके उपर कितने यह फ्लावर कटिंग करके लगाए गई है पहले थ्री की लाइन लगाई गई है यह वान टू थ्री उसके बार तू फिर वान इसको इस तरह से एरेंज करके इसकी सिस्जावट बर्माई गई है जब पहनेंगे तो इसकी पहनी हुई लुक बहुत अच्छी आएगी बहुत सिंपल तरीके से रेड़ी किया है सिर्फ लैस की वज़े से इस प्रोजर की कफ़ी ज्यादा लुक अच्छी बान गई है ये देखिएगा आप इस तरह से पिसका स्क्रिंशूट ले सकते हैं कोई भी आपके पास लैस हो वाइड कलर में हो किसी भी कलर में हो आप किसी भी कलर में इस डिजाइन को बना सकते हैं वाइड में, बलैग में, ग्रीन में, इस तरह की लेकिए जिसमें से फ्लावर कुटिंग हो, फ्लावर कुटिंग करके आप ट्रोजर के बीच में लगाएं, अपनी ट्रोजर की खूप चुर्टी में अजाफा करें, लास्ट वाले ट्रोजर है, इसके नीचे सिरफ नीचे बि इसमें कोई इतनी खास मेहनद नहीं है आप इसको बहुत असानी के साथ फुद घर में त्यार कर सकते हैं इसका आप इसली स्प्रिंशूर ले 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 इसके अलावा आपको ट्रोजर की और जादा डिजाइन देखनी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों आपने हमारी वीडियो देखिए तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और कमिट्स करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें